हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं बात करने वाला हूँ Hislop college nagpur इस कॉलेज के बारे में। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि ये कॉलेज कैसा है और यहाँ पे आपको डिग्री कोर्सेज़ करना चाहिए या नहीं। इसके अलावा और भी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो में दूंगा, जैसे कौन से कोर्सेज़ यहाँ पे है, उनका फ़ीस स्ट्रक्चर क्या है, हॉस्टल अवेलेबल है या नहीं है, उसकी फ़ीस कितनी है और भी बहुत सारी बातें। और एंड में हम डिस्कस करेंगे कि क्या आपको ये कॉलेज लेना चाहिए या फिर आपको इससे अच्छा कॉलेज मिल सकता है। तो वीडियो के एंड तक देखना गाइस, ताकि आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाए। और अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए, ताकि आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिले जब भी मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूँ। तो Hislop College एक बहुत ही पुराना कॉलेज है गाइज, और इसके जो इस्टेब्लिशमेंट डेट है वो है 1883। तो इसको अभी तक 100 से भी ज़्यादा साल हो चुके हैं इस्टेब्लिश होके। इसको नैक का ए प्लस ग्रेड मिला है, तो बहुत ही अच्छी बात है। ये एफिलेटेड है अभी NAGPUR यूनिवर्सिटी से, बट हिस्ट्री अगर आप देखोगे तो ये सबसे पहले कैलकाटा यूनिवर्सिटी से एफिलेटेड था, फिर इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से और अभी NAGPUR यूनिवर्सिटी से है। अगर आपको यहाँ पे एडमिशन चाहिए तो मेरिट बेसिस पे आप यहाँ पे ट्वेल्थ के बेसिस पे आप एडमिशन ले सकते हो बीएससी ऐसे कोर्सेज़ के लिए। और अगर आपको पोस्ट ग्रेजुएट के बाद के कोर्सेज़ लेना है तो उसके लिए आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया अलग होगा। तो अब हम बात करते हैं इस कॉलेज में कौन से कौन से कोर्सेज़ हैं। तो सबसे पहले हम आर्ट्स के बारे में बात करेंगे। तो यहाँ से आप बीए कर सकते हो, एमए इन इंग्लिश कर सकते हो, एमए इन हिंदी कर सकते हो, एमए इन सोशियोलॉजी और एमए इन साइकोलॉजी। तो ये सब कुछ आप कर सकते हो। इनके फ़ीस स्ट्रक्चर मैं आगे के पार्ट में आपको बताता हूँ। अगर आपको कॉमर्स के फील्ड से यहाँ से कुछ करना है तो आप यहाँ से बी सी सी ए कर सकते हो, बी बी ए कर सकते हो, बी कॉम कर सकते हो, एम सी एम कर सकते हो, एम कॉम कर सकते हो और P G D C C A. इसका फुल फॉर्म मुझे नहीं पता है, तो अगर आपको पता होगा तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन कीजिए। तो ये सारे कोर्स आप कॉमर्स फील्ड में यहाँ पे कर सकते हो। फिर आता है साइंस। तो साइंस से आप यहाँ पे बी एस सी कर सकते हो। बी एस सी में कौन से सब्जेक्ट है वो मैं आपको बताता हूँ आगे। एम एस सी बॉटनी कर सकते हो, M S C chemistry, M S C biochemistry, फिर एम एस सी इन बायोटेक्नोलॉजी और एम एस सी इन जूलॉजी। तो इनका भी फ़ीस स्ट्रक्चर मैं आपको आगे मैं बताता हूँ। अब बीएससी में आप कौन से सब्जेक्ट से यहाँ पे बीएससी कर सकते हो तो वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए पीसीएम मतलब फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स, फिर पीईएम इलेक्ट्रॉनिक्स, पीएसएम स्टैटिस्टिक, फिर पीसीएसएम कर सकते हो, सीबीजेड कर सकते हो मतलब botany plus zoology plus chemistry, C B C Z B C कर सकते हो केमिस्ट्री जूलॉजी एंड बायोकेमिस्ट्री, फिर केमिस्ट्री बॉटनी बायोकेमिस्ट्री, फिर S C S M C Z B T और C B T C B B T. तो इनके फुल फॉर्म आप देख सकते हो, बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड शॉर्ट फॉर्म है, तो फुल फॉर्म यहाँ पे दिया, आप पॉज करके देख सकते हो गाइस। तो चलिए अब हम बात करते हैं आर्ट्स फैकल्टी के फ़ीस स्ट्रक्चर के बारे में। तो बीए के फ़ीस स्ट्रक्चर नहीं दी थी तो मैंने सर्च करके जो मुझे मिला तो वो है six thousand six hundred thirty five rupees आपको तीन साल के इतने पे करना पड़ेगा।
एम ए इंग्लिश की जो फ़ीस है वो है ten thousand eight hundred twenty five. फिर फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर ऐसा है, M A Hindi first year second year, first year की नाइन थाउजेंड एट हंड्रेड मतलब ऑलमोस्ट टेन थाउजेंड के है। तो यहाँ पे पूरी फ़ीस स्ट्रक्चर दी है, आप वीडियो को पॉज करके आप देख सकते हो। कॉमर्स फैकल्टी की फ़ीस स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो बी कॉम की जो फ़ीस है वो हो जाएगी थर्टी थ्री थाउजेंड के आसपास तीन साल के लिए, तो तीन साल के थर्टी थ्री थाउजेंड रुपीज़। फिर बी कॉम वन एन जी उसके अलग फ़ीस है वो है ten thousand nine hundred twenty six. B B A की जो फ़ीस है वो है फर्स्ट ईयर की thirteen thousand six hundred, second year की है थर्टीन थाउजेंड और थर्ड ईयर की है नाइनटीन थाउजेंड। फिर बी कॉम थ्री ऐसे B C C A, B C C A first year second year third year, फिर एम कॉम बी कॉम सब दिया है, आप वीडियो को पॉज करके देख सकते हो। बी एस सी के फ़ीस स्ट्रक्चर की बात करेंगे तो बी एस सी की जो फ़ीस स्ट्रक्चर यहाँ पे तो दिया नहीं था, तो मैंने सर्च किया था तो वो तीन साल की nine thousand three hundred thirty five rupees है। बट इसमें चेंज हो सकता है क्योंकि अगर आप अलग सब्जेक्ट्स लेते हो तो आपके फ़ीस स्ट्रक्चर में बी एस सी के चेंज हो सकता है। बट बाकी जो फ़ीस स्ट्रक्चर है जैसे M S C biotech, M S C biotech two, फिर M S C biochem, M S C chemistry, M S C botany, M S C zoology, इनकी फ़ीस सेम रहेगी क्योंकि ये ऑफिशियल वेबसाइट के स्टैटिस्टिक्स है तो ये सेम ही रहेगा आपके। बट बी एस सी के चेंज हो सकते हैं अकॉर्डिंग टू आप कौन सा सब्जेक्ट ले रहे हो उस पर। इस कॉलेज में हॉस्टल्स अवेलेबल है गाइस, जैसे वेबसाइट में दिखाया गया था तो हॉस्टल यहाँ पे अवेलेबल है बट फॉर फीमेल्स ही है। और इसके जो प्राइस है वो भी बहुत ज़्यादा है, जैसे सिंगल रूम अगर आपको लेना है तो उसकी प्राइस आएगी सेवेंटी थ्री थाउजेंड रुपीज़ के आसपास पर एनम। और ये फ़ीस स्ट्रक्चर है टू थाउजेंड नाइनटीन और ट्वेंटी, तो इसमें भी कुछ चेंजेस हो सकते हैं, बढ़ेंगे ही, कम तो नहीं होते। ट्रिपल ऑक्यूपेंसी की सिक्सटी थ्री थाउजेंड रुपीज़ और डॉर्मिटरी के होते हैं fifty eight thousand five hundred rupees. ये कॉलेज का इस प्रॉपर सिटी में आता है तो अगर आप हॉस्टल नहीं भी लेते तो ऐसा कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा, आपको बहुत ही इजीली पीजी रूम्स मिल जाएगी थ्री थाउजेंड रुपीज़ या चार हज़ार के आसपास रुपीज़ में, और खाना भी अच्छा मिलेगा और आप कहीं भी घूम भी सकते हो। तो मैं तो आपको रेफ़र करूँगा कि हॉस्टल मत लीजिए, आप पीजी रूम्स लेके अच्छे से रह सकते हो और खाना भी आपको अच्छा मिलेगा, तो हॉस्टल मत ही लीजिए, ऐसा मैं आपको रेफ़र करता हूँ। अगर CUTOFFS के बारे में हम बात करते हैं इस कॉलेज के लिए तो देखिए सबसे पहले तो आपको पता है कि CUTOFFS डिपेंड करते हैं कैटेगरी वाइज। तो देखिए आर्ट्स के लिए आपको ज़्यादा मार्क्स नहीं लगेंगे, आपका कम मार्क्स में आपको ये कॉलेज मिल जाएगा। कॉमर्स में थोड़े ज़्यादा मार्क्स और लगेंगे अगर आपको इसमें एडमिशन चाहिए होगा तो, और अगर आपको बीएससी करना है तो बीएससी के लिए थोड़े और ज़्यादा मार्क्स लगेंगे। तो हम बोल सकते हैं कि अगर आपको आर्ट्स, आर्ट्स करना है तो आपका फिफ्टी परसेंट टू सिक्सटी परसेंट में आपको यहाँ पे एडमिशन मिल जाएगा। कॉमर्स की अगर बात करते हैं तो सिक्सटी टू सेवेंटी के बीच में आपको यहाँ पे एडमिशन मिल जाएगा। और साइंस के लिए अगर हम बात करते हैं तो वो फ्लक्चुएट हो सकता है सेवेंटी टू सेवेंटी फाइव या फिर sixty five to seventy five, इसके बीच में तो CUTOFFS चेंज होते रहते हैं और डिपेंड करते हैं कैटेगरी वाइज। तो मैंने आपको थोड़ा बताया कि कंपेरेटिवली तीन ब्रांच में से आपको किस में कितना कितना कट ऑफ मार्क्स स्कोर करना पड़ेगा, तो उससे आपको एडमिशन यहाँ पे मिल जाएगा। इस वीडियो में इतना ही गाइज। आप कमेंट सेक्शन में अपने क्वेरीज को मेंशन करिए और कोई भी क्वेश्चन होगा आपको कॉलेज से रिलेटेड वो भी मेंशन कीजिए और मुझे बताइए कि आपको और कौन से कॉलेज की जानकारी चाहिए वो भी आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन कीजिए। और अगर आपने ये वीडियो यहाँ तक देखा है तो गाइज वीडियो को ज़रूर लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए ताकि ऐसी वीडियोज़ आपको देखने मिले।